Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये मज़ेदार सी पकौड़ी की रेसिपी। ये जो रेसिपी है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होती हैं और बहुत ही क्रिस्पी पकौड़ियाँ बनती हैं और बहुत ही कम समय में और कम इंग्रेडिएंट्स में। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने बेसन ले लिया है, तो मैंने दो आलू लिए हैं, इसलिए मैंने दो कप यहाँ पर बेसन लिया है। इसको जो है मैं ब्लेंडर की मदद से अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें जो मोटे चंक्स हैं वो मिक्स हो जाएँ। फिर मैं यहाँ पर डालूंगी पाउडर वाले मसाले, तो एक चम्मच डाल रही हूँ धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दूंगी मैं इसमें लाल मिर्ची। तो वन टीस्पून मैंने लाल मिर्ची इसमें ऐड करी है और आप कम ज़्यादा कर सकते हैं लाल मिर्ची को। आधा चम्मच मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा पकौड़ियों का। तो मैंने इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी ऐड कर दिया है। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है नमक। तो नमक जो है आप कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना आपको खाना पसंद हो, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा कम नमक यूज़ करती हूँ तो थोड़ा कम ही डालूंगी। और इफ्तार में जो है ज़्यादा नमक की चीज़ें खानी भी नहीं चाहिए। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। तो ये जो है एक चम्मच ऐड करना है, आप चाहें तो इसको काट कर भी ऐड कर सकते हैं। फिर ये सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं, इसको जो है थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी ब्लेंडर की मदद से। तो पानी को जो है बहुत थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करना है, इससे जो है ज़्यादा पतला नहीं होगा बेसन। अगर आप एक साथ बहुत ज़्यादा इसमें पानी ऐड कर देंगे तो ना तो ये अच्छे से ब्लेंड हो पाएगा और बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा इसका टेक्सचर और हमारे पकौड़े जो है बन नहीं पाएंगी। तो इसलिए आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसका टेक्सचर अभी थोड़ा गाढ़ा सा है, तो मैं इसमें और पानी थोड़ा सा ऐड करूँगी। उससे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया। तो इससे जो है धनिया से इसका टेस्ट तो अच्छा होगा ही, साथ में ये देखने में भी बहुत अच्छी लगेंगी पकौड़ियाँ। तो इसलिए मैं इसमें धनिया ऐड कर रही हूँ। इसको मैंने बारीक काट लिया है ज़्यादा धनिया को। फिर साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी चिली फ्लेक्स। तो अगर आपके पास ना हो तो घर में बना सकते हैं। ये मैंने जो है घर में ही बनाई है, साबुत मिर्चों को मैंने चॉपर में कर लिया है और उसका मैंने चिली फ्लेक्स बना लिया है। और अगर आपको चिली फ्लेक्स बनाना है तो आप घर में भी इसको बना सकते हैं। फिर इन दोनों चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करा है, तो इसको मिक्स कर लेना है। और ये जो पकौड़े की रेसिपी है ना, बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी है। अगर आपको इफ्तारी में देर हो गया हो तो आप इसको बना के बहुत जल्दी बना सकते हैं। बीस मिनट में, तकरीबन पंद्रह मिनट में बन के तैयार हो जाती हैं। फिर देखिए यहाँ पर जो है बेसन भी बहुत अच्छे से घुल चुका है। अब मैं यहाँ पर आपको आलू दिखा देती हूँ। तो आलू को जो है मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लिया है। आप चाहें तो फ्रेंच फ्राइज़ के जैसे फ्रेंच फ्राइज़ करती हैं इस तरीके भी काट सकते हैं। तो मैंने इसको बस लंबे लंबे साइज़ में ऐसे ही काट लिया है, एक में दो से दो करके आलू को। फिर मैं आपको बताती हूँ पकौड़ी को किस तरीके से बनाना है। इसको जो है एक पकौड़ी उठानी है आलू का पीस और इसको जो है अच्छे से बेसन में डिप करना है और हमें तेल में डाल देना है। तेल को जो है मैंने मीडियम फ्लेम पे गर्म कर रखा है पहले से ही, तो मैं सबको ऐसे ही इसमें डाल दूंगी। यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, सारा बेसन इस पर से नहीं निकालना, कुछ बेसन इस पर लगा रहने देना है। और जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है पूरा बेसन इसमें साफ नहीं किया, कुछ लगा हुआ है।
और आप यहाँ पर जो है बेसन की कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं, कितनी ज़्यादा ये थिक नहीं है और ना ही ज़्यादा पतली है। बिल्कुल मैंने इसको मीडियम इसका टेक्सचर रखा है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। अगर आप इसको ज़्यादा पतला कर देंगे तो ये अच्छे से पकौड़ी पे नहीं लग पाएगा और पकौड़ी सही से नहीं बन पाएंगी। तो इसलिए इसका मैंने टेक्सचर बिल्कुल परफेक्ट रखा है एकदम। अब यहाँ पर देखिए मैंने आपको ये प्रोसेस तो बता दिया है, मैं इसको बताती हूँ आपको फ्राई कैसे करना है। तो फ्राई करने के लिए ऑयल को जो है हमें इतना लेना है जितने में पकौड़ी अच्छे से डिप हो जाए। तो मैंने यहाँ पर ले रखा है, ज़्यादा ऑयल भी यूज़ नहीं करना। और ऑयल को जो है यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे करना है, हाई आंच पे नहीं रखना है इसको, वरना पकौड़े जो है ऊपर से तो सिक जाएंगे लेकिन अंदर से अच्छे से नहीं पक पाएंगे, आलू कच्चा रह जाएगा। फिर देखिए एक साइड से हो गई है, मैं इसको दूसरे साइड जो है टर्न कर दूंगी। और इन पकौड़ियों में मैंने सोडे का और चावल के आटे का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करा। सोडे से जो है तेल बहुत ज़्यादा पी लेते पकौड़े और चावल के आटे से भी, इसलिए खाली मैं इसको ऐसे ही बेसन में बना रही हूँ। और जब भी देखिए कि ये कितनी अच्छे से बन के तैयार हुई हैं, बहुत ज़्यादा खस्ता और फूली फूली हमारी पकौड़ियाँ बनी हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इनका कलर भी आप देख सकते हैं। तो अब मैं जो है इनको निकाल लूँगी। और लीजिए रेडी हो चुकी है हमारी झटपट बनने वाली आलू की ये पकौड़ियाँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा खाने में मज़े की लगती हैं। अगर आपके पास इफ्तारी के लिए टाइम कम बचा है तो आप इसको बना के ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही ज़्यादा जल्दी ये बन जाती है कम इंग्रेडिएंट्स में। तो वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching this video.